नमस्कार प्यारे बच्चों, सभी का स्वागत है BSc PRO CLASSES में। और प्यारे बच्चों, BSc 1st year की जो क्लास है वो दिवाली के बाद आज पहली बार हो रही है 5 तारीख को, ठीक है। और फाइनली मैंने अब सोचा है कि यार वाईफाई अगर सही तरीके से अवेलेबल नहीं हो पा रहा है तो फिर क्लासेस तो हैं वो कंटिन्यू करनी पड़ेंगी। और मोबाइल फ़ोन के जो नेट है अपना, उससे क्लासेस अपलोड की जा रही हैं। क्योंकि होता क्या है कि जो अपना मोबाइल फ़ोन का जो नेटवर्क है ना, उसमें डाउनलोडिंग स्पीड तो तेज़ आती है, लेकिन अपलोडिंग जो स्पीड है ना वो बिल्कुल कम आती है, और जिसकी रिक्वायरमेंट है वो ही कम है। अब वाईफाई की बात कर रहे हैं, देखो मैंने, आ, जितने बच्चे हैं सभी से कॉल करके बोल रहे हैं बच्चे मेरे से कि सर क्लासेस कब से चालू होगी, क्या सीन है, क्या दिक्कत आ रही है। तो यही है कि यार जो शिफ्ट अपन ने किया है ना जहाँ पे स्टूडियो, वहाँ पे वाईफाई प्रॉपर अवेलेबल नहीं है। वायरलेस कनेक्टिविटी से वाईफाई आएगा तो यहाँ पे वेंडर जो लगाने वाले हैं वो इतने नहीं है कि भाई कॉल करा आ गए और लगा दिया, ऐसा नहीं है सीन। यहाँ पे बहुत कम है, कॉल कर रहे हैं आ रहेंगे, आएँगे, कल आएँगे, परसों आएँगे, ऐसे कर रहे हैं। मैं दिवाली के बाद से काम स्टार्ट कर दिया था मैंने, आज 15 दिन हो गए मेरे को भी, मेरे को घूमते चारों तरफ, और मैं खुद परेशान हूँ, ठीक है। लेकिन 2-3 सवाल जो हैं बच्चों के वो मैं आज इस वीडियो में क्लियर करूँगा, और जो टॉपिक अपना चल रहा था एनवेलोप, उसको भी अपना आगे बढ़ाएँगे। प्यारे बच्चों, सबसे बड़ा सवाल तो ये है बच्चों का, आ, मेरे से बच्चे कॉल करके बोल रहे हैं कि सर सबसे पीछे जो सिलेबस चल रहा है वो BSc 1st year का चल रहा है। बाकी अगर मैं थर्ड ईयर की बात करूं उसमें एक पेपर खत्म हो गया, सेकेंड ईयर में भी आधा एक पेपर हो गया, लेकिन फर्स्ट ईयर का सबसे पीछे सिलेबस चल रहा है। और मैं बिल्कुल मानता हूँ फर्स्ट ईयर का सबसे पीछे चल रहा है सिलेबस, ठीक है। लेकिन अब बच्चे क्या कर रहे हैं, थोड़े कंफ्यूज हैं। बच्चे कंफ्यूज कैसे हैं कि सर अपना सिलेबस बहुत पीछे है तो अपना सिलेबस कैसे कवर हो पाएगा, और हम कहीं और से कोर्स लें, कहीं और से ले लेंगे, ठीक है। तो बच्चे कह रहे हैं, बच्चे परेशान भी हैं, और कई तो धमकियाँ भी दे रहे हैं कि सर कोर्स कब करवाओगे, 5 साल में कोर्स करवाओगे, 10 साल में कोर्स करवाओगे, क्या क्या है सिलेबस। तो देखो उसमें बच्चों की गलती नहीं है, कुछ भी गलती नहीं है, क्योंकि यार अगर सिलेबस होता हुआ दिखाई देगा तो ही तो बच्चे बोलेंगे ना, ठीक है, बात सही है कि नहीं है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ आपको कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है, ये मैं कह रहा हूँ अपनी तरफ से, ठीक है। कहीं पे दूसरे जगह कोर्स लेने से मतलब नहीं है, क्योंकि आप कहीं पे सस्ता कोर्स ले भी लोगे ना, हजार पाँच सौ पंद्रह सौ रुपये कोर्स ले भी लोगे, तो वहां पर आपके पैसे वैसे वेस्ट हो जाएँगे, क्योंकि वहां पर अपना जैसा कंटेंट नहीं मिलने वाला आपको, फिर भी आपको यही कंटेंट काम आएगा। इसलिए जो बच्चे परेशान हैं वो बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि बच्चों की आदत खराब रहती है, जो पीछे जितना भी पढ़ा दिया ना उसको एक ने भी रिवीजन नहीं किया होगा, मुझे पता है।
एक ने भी नहीं किया होगा। लेकिन क्लासेस नहीं आ रही हैं, नहीं हो पा रही क्लासेज, उसके पीछे जरूर पड़े हैं कि क्लास क्यों नहीं आ रही है, हम तो क्लास लेंगे। अरे पीछे पड़ा है उसको पढ़ लो यार, क्लासेस तो आएंगी आपकी, और मैं जब एक दिन में दो दो क्लास दूंगा तब कैसे कवर करोगे, बात है कि नहीं इफेक्ट। तो इसलिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मक्खी क्या चाह रही है, टेंशन लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। जैसा मैंने आपसे वादा किया था कि डिजिटल पैनल आने वाला है, और जितना जल्दी, मतलब ये मान के चलो कि वाईफाई और वो दोनों सेम टाइम में लग जाएंगे और चार पांच दिन के गैप के अंदर वो लग जाएंगे। फिर मैं आपको पता है कि डिजिटल बोर्ड पर सिलेबस करवाना कितना इजी होगा, क्वेश्चंस की दिक्कत नहीं होगी। एक दिन में ए, एक घंटे डेढ़ घंटे क्लास अगर होगी तो आपका काफी लंबा। अब जैसे एनवलप है, स्टार्टिंग का पोर्शन मैंने बिल्कुल क्लियर करवा दिया। अब जो इजी क्वेश्चंस हैं उनको अपन इजी एक्सप्लेन भी तो कर सकते हैं ना वहां पे। भाई सामने अपने पास पीडीएफ रखी हुई है, ठीक है, जो भी क्वेश्चन है, भाई ये क्वेश्चन आ गया, अब उसका आंसर लिखा हुआ है, अब केवल आपको डिटो एक्सप्लेन करवाना है, क्योंकि आता तो आपको सब कुछ है। लेकिन अब देखो वही बात है ना, अपन व्हाइट बोर्ड पर वो काम नहीं कर सकते। व्हाइट बोर्ड पर अगर क्वेश्चन करवाना होगा तो अपन को करवाना ही पड़ेगा, नहीं तो क्या इलाज है इसका। इसलिए सिलेबस की टेंशन मत लो यार, सिलेबस तो हम तीन चार साल से करवा ही रहे हैं, सिलेबस की टेंशन मत लो आप, ठीक है। आपको केवल पढ़ाई पे फोकस करना है और थोड़ा सा कोऑपरेट कर लो एक दो दिन और, बाकी अब क्लासेस तो आपकी आएंगी, आज आ गई तो कल भी आएगी, परसों भी आएगी, कोई संडे की छुट्टी नहीं है, कुछ भी नहीं है, क्लासेस तो आएंगी। आप अपलोड कैसे भी करनी पड़े मुझे, लेकिन करनी पड़ेगी मुझे, क्योंकि अब अति हो गई, बच्चे कुछ ज्यादा परेशान हो गए, ठीक है। तो इसलिए अब टेंशन मत लो, कहीं पर भटकने की जरूरत नहीं है, थोड़ा माइंड को फोकस करो, क्योंकि बच्चे हो, गलती हो जा, गलती होने की बात क्या है यार, बच्चे क्या करते हैं कि यार जब क्लासेस नहीं आती हैं थोड़ा परेशान होते हैं तो बोले यार कहीं और कोर्स ले लेते हैं यार, ये मास्टर कोर्स नहीं करवाएगा, इससे पार नहीं पड़ पाएगी। तो इसलिए थोड़ा सा क्या बेचैन ना हो और इधर उधर ना भटके, क्योंकि उससे स्टडी नहीं होगी आपकी, मुझे पता है स्टडी नहीं हो पाएगी आपकी, नहीं हो पाएगी मतलब नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो इसलिए अब आपकी जो क्लासेज है कंटिन्यू रहेंगी रहेंगी, ये पेपर तो आपका चलता रहेगा, उसके साथ साथ में जो आपका फर्स्ट पेपर है ना डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, वो पेपर भी मैं जैसे ही पैनल आएगा आपका चालू कर देंगे, बात क्लियर, ठीक है। लेकिन सिलेबस आपका पूरा होगा, सौ परसेंट होगा, कुछ भी कटौती नहीं होगी। जैसा मैंने अपने कोर्स लेते टाइम पे कहा था ना कि सिलेबस आपका पूरा होगा मतलब पूरा होगा, वो तो हो ही गए होएगा, उसमें कुछ भी कटौती नहीं करेंगे अपन, क्योंकि देखो अपनी क्वालिटी वही है कि पूरा सिलेबस करवाना है और वो भी बढ़िया तरीके से समझाते हुए, ठीक है, क्योंकि एक्सप्लेनेशन में कोई कमी नहीं होगी ऐसा मुझे लगता है। बाकी थोड़ी बहुत क्या है अपन पीछे चल रहे हैं ना, यहाँ पे थोड़ा मात खा गए, क्योंकि अपन ने एक तो क्या ले सिलेबस स्टार्ट करा था और फर्स्ट ईयर की जो क्लासेज हैं बीच में टेक्निकल सिस्टम कारण अब थोड़ी वो हो गई डिस्टर्ब, वहाँ पे भी हो गई, क्योंकि थर्ड ईयर की जो क्लासेज हैं वो तो मैं चलो फिर भी कैसे करके दे रहा हूँ, क्योंकि एक ही क्लास अपलोड हो पाती है यार, मेन बात ये है ना, ठीक है। तो अब मेरे हिसाब से प्रॉपर तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है। स्टेबल रहो, यहीं पर रहो, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, मैं इतना दावे के साथ में कह सकता हूं आपसे, ठीक है।
समझ गए ना प्यारे बच्चों? अब चलते हैं अपन आगे। चलो अब यहाँ पे अब मेरी बात सुनो, प्रॉपर तरीके से स्टडी करते हैं। और यूनिट नंबर थर्ड अपन पढ़ रहे थे, और यूनिट नंबर थर्ड में भी हम कौन सा टॉपिक पढ़ रहे थे? एनवलोप। ठीक है, एनवलोप पढ़ रहे थे। अब प्रॉपर क्लासेस आपकी आएंगी और प्रॉपर बढ़िया तरीके से बोर्ड पर होंगी क्लासेस आपकी, और जैसे डिजिटल बोर्ड आता है तो क्लासेस आपकी डिजिटल बोर्ड पर शिफ्ट कर देंगे। ठीक है, लेकिन एक बात और बताऊं आपको मैं, यूनिट नंबर फर्स्ट जो मैंने करवाया था पूरा पोर्शन पढ़ना है, क्योंकि आपके एग्जाम में वो आएगा ही आएगा, लेकिन आगे सेकेंड ईयर हो चाहे थर्ड ईयर हो, एमएससी हो, आगे तक वो जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा काम आएगा, बहुत ज़्यादा। फिजिक्स में पीछा नहीं छोड़ेगा आपका, पार्शियल डेरिवेटिव आपका फिजिक्स में पीछा नहीं छोड़ेगा। और बच्चों को समझ में नहीं आता कि स्मॉल डी कैपिटल डी क्या होते हैं। तो अब आप जो मैंने पढ़ाया है वैसा प्रॉपर आपने पढ़ लिया, कहीं पे दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, और इसकी टेंशन मत लिया करो। बच्चे मेरे पास कॉल करते हैं कि सर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बता दिया करो, उसकी टेंशन मत लो आप, मैं खड़ा हूँ ना आपके साथ में, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने हैं, रिवीजन करवाना है, कुछ भी करवाना है मैं करवाऊंगा। ठीक है, कुछ भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है आपको, प्रॉपर वे में। चलो अब प्यारे बच्चों, एनवलप मैंने करवाया था और याद करो, अब मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लूंगा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ आपका रिवाइज करवा दूं। भाई एनवलप पढ़ा, एनवलप क्या होता है? बहुत सारी स्ट्रेट लाइन रेखाओं का एक जाल, यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रेट लाइन्स होंगी तो वो क्या बनेगा, एक गुच्छा बन जाएगा, एक जाल बन जाएगा, जिसे अपन एनवलप कहते हैं। ठीक है, अब एनवलप फाइंड करने के काफी सारे मेथड मैंने तीन चार मेथड आपको डिस्कस करे थे कि भैया एक एनवलप ऐसा होगा कि उसका पार्शियल डेरिवेटिव कर दिया, उसका स्क्वायर कर दिया, जोड़ दिया। एक अपना द्विघात वाली, मक्खी क्या चाहती, द्विघात वाली की बात कर रहा हूं मैं, द्विघात कौन सा वाला द्विघात, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसके अंदर द्विघात आते ही बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। अब ये बात भी वही कैच कर पाएगा जो पढ़ रही है पीछे। अब जो लग रहे हैं कि सर वीडियो नहीं आ रही, उनको समझ में नहीं आएगा क्योंकि उन्होंने पढ़ा ही नहीं है। अब जिन्होंने पढ़ रखा है, पहला स्क्वायर करके, दूसरा समझ लो बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी द्विघात वाला, और तीसरा याद करो एक क्वेश्चन करवाया था मैंने आपको टेन थीटा वाला कि भी एक ट्रायंगल बना लो, ठीक है, ये इसका बेस हो जाएगा, इसका हाइपोटेनियस, आधार, कर्ण, लंब, उसके द्वारा एक क्वेश्चन करवाया था। तो तीन चार मेथड है। ठीक है, अब अपन आगे चलते हैं और एक एग्जाम्पल लेते हैं आपके सामने और आपकी याददाश्त को थोड़ा सा स्ट्रोंग बनाते हैं और ये सवाल करवाते हैं आपको। देखो सुनो ध्यान से, एग्जाम्पल सुनना, और इतना इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, काफी बार एग्जाम में आया हुआ है। देखो लिखो, उन वृत्तों का एनवलोप ज्ञात करो, उन वृत्तों का एनवलोप ज्ञात कीजिए उन वृत्तों का एनवेलोप ज्ञात कीजिए जिसके व्यास, जिसके व्यास की मैं बात करूं, जिसकी व्यास क्या है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है। जिसके व्यास कितने हैं, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है, और आगे भी है भी फोर ए एक्स की द्विगुण कोटियां हैं। अब ये सवाल पढ़ते ही बच्चे पागल हो जाते हैं भैया, क्या है, द्विगुण कोटियां हैं, द्विगुण कोटियां हैं। इंग्लिश मीडियम वाले लिखो भैया, find the, find the envelope of the envelope of the circle of the circle whose diameter r whose diameter r double double ordinates of the parabola, ordinates of the parabola। अब पैराबोला क्या है भैया, पैराबोला की इक्वेशन क्या है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स। पॉजिटिव वाला सिस्टम है तो समझ गए कौन सा पैराबोला बनेगा। चलो अब ठीक है, मान ली बात, लेकिन सबसे पहले तो बच्चा कंफ्यूज कहाँ पे होगा, बच्चे को दिक्कत यहीं पे आएगी कि सर सबसे पहले तो आप ये समझाओ कि इस क्वेश्चन को ट्रीट कैसे करें, क्योंकि बच्चे गलती क्या करते हैं कि सवाल को पढ़ते नहीं है और सीधा देख के घबरा जाते हैं कि यार पता नहीं सवाल कैसे होगा यार। और ये वर्ड जो है आपको बहुत परेशान करेगा कि द्विगुण कोटियां क्या है, इनको डायग्राम में कैसे दिखाएं, कैसे एक्सप्लेन करें। अब जब इसका डायग्राम मैं बनाऊंगा तो इतना सिंपल डायग्राम है, आप कहोगे सर ऐसा था इसका डायग्राम, अगर ऐसा होता तो हम पहले कर लेते। आओ भैया सारे बच्चे सुनो ध्यान से, मैं इसका यहाँ पे आंसर करता हूँ और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी और हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी एक बार क्वेश्चन की तरफ देखेंगे, मैं पढ़ रहा हूँ आराम से, ठीक है। उन वृत्तों का एनवेलोप ज्ञात कीजिए जिसके व्यास वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स की द्विगुण कोटियां हैं, ठीक है। आपको सर्किल का एनवेलोप निकालना है और ये सर्किल बन कहाँ रहा है, एनवेलोप निकालना है, और सर्किल बन कहाँ रहा है, पैराबोला, जो उसकी अपना आ, क्या नाम से पैराबोला है। पैराबोला को हिंदी में क्या कहते हैं, परवलय, ठीक है, परवलय। तो परवलय की जो द्विगुण कोटियाँ हैं उन पर आपका सर्किल बन रहा है, वहीं से आपको एनवेलोप फाइंड करना है। चलो कुछ भी दिमाग में नहीं आएगा जब तक डायग्राम में नहीं बनेगा तब तक कुछ भी समझ में नहीं आएगा। सुनो, find the envelope of the circle whose diameter are double ordinates of the parabola y square बराबर फोर एक्स। ठीक है, अब डायग्राम बना दूँ, अब देखना डायग्राम, फिर आपको पूरा एकदम क्लियर हो जाएगी करना क्या है। पहले सबसे पहले तो देखो ये अपन एक्सिस बनाते हैं, ये अपना एक्स, ये अपना वाई, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है, आपको पता है दोनों पॉजिटिव हैं, तो आपका पैराबोला बनेगा इस साइड में। ये देखो ये आपका बन गया पैराबोला। ठीक है, अब इस पैराबोला पे क्या कंडीशन अप्लाई की गई है, द्विगुण कोटियाँ। ध्यान सुनना, आपका जो पैराबोला है उस पैराबोला को एक पॉइंट पे टच करे और दूसरे पॉइंट पे टच करे, तो इस प्रकार की जो स्ट्रक्चर है वो कहलाती है द्विगुण कोटियाँ। ठीक है, और इंग्लिश मीडियम में क्या बोल रहे थे, डबल ऑर्डिनेट्स। बात समझ में आ गई। ये आपका पैराबोला है और ये पैराबोला की इक्वेशन क्या है हमारे पास, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स। और एक बात आपको याद रखनी पड़ेगी, जब भी अगर कोई लाइन पैराबोला पर टच करती है तो पैराबोला पर उसके पॉइंट क्या निकल के आते हैं। जैसे अब ये जो लाइन है ये पैराबोला पर टच कर रही है, यहाँ पे इस पॉइंट के वैल्यू क्या है, इस पॉइंट का मान क्या है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ A T square comma two A T. अब बच्चे कहेंगे कि सर कैसे, सुनो, और यहाँ पे भी लिखो A T square comma two A T, लेकिन माइनस का टू ए टी, क्योंकि देखो ये अगर y है तो ये माइनस का y है, ये x है माइनस का x है। अब समझ में क्या आया कि सर कुछ भी बात नहीं है, यहाँ पर जो पैराबोला है उस पैराबोला पर अगर कहीं पर भी कोई लाइन टच करती है तो पैराबोला के इक्वेशन क्या निकल के आते हैं, या फिर इक्वेशन छोड़ो, मैं केवल बात कर रहा हूँ पॉइंट की बात कर रहा हूँ कि पैराबोला पर टच करेगा तो टच पॉइंट क्या है, टच पॉइंट होंगे आपके एटी स्क्वायर टू एटी और यहाँ पे एटी स्क्वायर कोमा माइनस का टू एटी, क्योंकि ऊपर y है नीचे माइनस का y है। ठीक है, अब आपको इतना समझ में तो आ गया कि सर चलो ठीक है, हमने मान लिया कि ऊपर प्लस का होगा नीचे माइनस का होगा, लेकिन ये पॉइंट आए कहाँ से, अब ये नहीं बताऊँगा मैं, आपको सिंपल सर्च करना है। अगर आपको डीप स्टडी करनी है मैथमेटिक्स की, आप जाइए गूगल पे, यूट्यूब पे आपके पास पड़ा हुआ है, और वहाँ पे तुरंत सर्च करिए कि पैराबोला के जो कार्टेशियन पॉइंट है वो क्या होंगे, what is the Cartesian point on parabola. आपको तुरंत यही डायग्राम दिख जाएगा, आराम से देख लेना, ठीक है, बात क्लियर। चलो अब ये पढ़ा भी होगा आपने, अगर आपने थोड़ा बहुत ट्वेल्थ में फोकस करा होगा कि पैराबोला की स्ट्रक्चर कैसे बनती है और पॉइंट कैसे बनेंगे, ये पढ़ा भी होगा आपने। अब नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले हमने जो डायग्राम बनाया है वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स की द्विगुण कोटियां डबल ऑर्डिनेट्स, तो कैसे बना दिए देखो, सिंपल सी बात है, ये आपका पैराबोला है, ये आपका ऑर्डिनेट्स बना दिए। अब अपन को क्या बनाना है, सर्किल बनाना है। अब ये क्या है, इसका डायमीटर है, इसका व्यास है, ये बन गया आपका सर्किल। क्या बोला उसने, द्विगुण कोटियों को व्यास मानकर डबल ऑर्डिनेट्स को आपको क्या बनाना है, डायमीटर मानना है, आपको व्यास मानना है। तो देखो व्यास बन गया ना आपका ये, भाई ये तो होगी यहां से लेकर यहां तक इसकी रेडियस, और ये पूरा क्या हो गया आपका डायमीटर हो गया, व्यास हो गया। तो जैसा क्वेश्चन में बोला गया वैसा डायग्राम बना दिया। डायग्राम ही तो इंपॉर्टेंट है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है, कचरा है ये तो, ठीक है। सवाल लिख लो, डायग्राम बना लो, आगे कैसे होगा पूरा प्रॉपर करवाता हूं मैं, ठीक है। और करना कुछ नहीं है, याद है आपको, ये सर्किल है और अगर इस सर्किल में यहां से लेकर यहां तक कुछ पॉइंट आते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये पॉइंट आपका है, कोई पॉइंट मान लो एक्स वन है, वाई वन है, एक्स टू है और वाई टू है, ये पॉइंट है। तो इसके लिए फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा कि जब भी कोई सर्किल होगा और सर्किल का जो डायमीटर यानी कि एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक है, उसका फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, याद करो। अभी मैंने कल भी लिखवाया था, शायद परसों काम भी आया था, x माइनस का x one, x माइनस का x two plus y minus का वाई वन और y माइनस का वाई टू बराबर आर स्क्वायर। मतलब जो आपका पॉइंट होगा उसमें माइनस कर देंगे x को और y को, x में से और y में से, और ये क्या है आर हमारे पास की रेडियस निकल के आई। क्लियर एकदम। तो फटाफट इसको उतार लो, ये क्वेश्चन आपके पास में दिखा हुआ है, फटाफट इसको उतारो, डायग्राम उतारो, इसको मत उतारना अभी, मैं बता दूंगा, वो तो आंसर करेंगे तो बता देंगे, ठीक है। फटाफट नोट करो भैया, फटाफट से, वैसे भी रिकॉर्डेड क्लास है यार, फटाफट नोट कर लेना, ठीक है। और ये जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला ये बराबर में जीरो आता है, यहाँ पे आर नहीं आता। आर वाला फॉर्मूला है सेंटर वाला फॉर्मूला, उसके बारे में बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, वो भी काम आएगा। सही कर लेना इसको, ठीक है। और उतारना चाहो तो उतार भी सकते हो, वीडियो पॉज कर लो, फटाफट से इसको उतार लो।
उतार लिया होगा, ठीक है। अब मिटा दूं इसको मैं। अब चलो देखते हैं कि आगे किस प्रकार होगा ये सवाल। पूरा मिटा देता हूं ऊपर से। अब आपके मन में भी थोड़े बहुत सवाल होंगे, सर सवाल हो तो जाएगा लेकिन अभी कॉन्फिडेंस नहीं है कि सवाल कैसे होगा। एक तो देखो कॉन्फिडेंस तो इसलिए भी नहीं है, काफ़ी दिनों बाद क्लास हो रही है, लगातार क्लास के टच में अगर आप रहते हो तो कोई कोई दिक्कत आती नहीं है, लेकिन अब टच में नहीं हो तो कोई बात नहीं यार, उसमें गलती हमारी है, आपकी नहीं है, उसमें गलती हमारी है भैया। चलो अब सुनो, अब मेरी बात को ध्यान सुनना। डायग्राम आपके पास बन गया है और फॉर्मूले के बारे में मैंने थोड़ा बहुत आपको बता दिया है कि फॉर्मूला जो है आपका वो कुछ उस प्रकार का बनता है। तो बताओ भैया फटाफट से, x माइनस का x1 जो है वो आपका है ए टी स्क्वायर, और यहाँ पर जो हमारे पास में एक्स टू है हमारे पास वो क्या हो जाएगा, x वही आपका माइनस का ए टी स्क्वायर। एक मिनट रुको, एक कॉल आ रहा है अर्जेंट, मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, रुको एक मिनट यार। हाँ भाई अब करें स्टार्ट। अब बाहर से क्या आवाज़ लगाई थी, कॉल तो नहीं आया था मुझे पता है। अब सुनो, अब देखो x माइनस का ए टी स्क्वायर है और x माइनस का ए टी स्क्वायर, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे x1 का मान और x2 का मान दोनों का सेम है। आप देख लो डायग्राम सेम टू सेम बनाया है, फॉर्मूला मैंने बना के दिखा दिया ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। फिर आप लगाओ बीच में प्लस का चिन्ह, दिख तो रहा है ना आपको प्रॉपर, सही दिख रहा है। बीच में प्लस का चिन्ह लगाओगे, फिर y वाला काम कर लो भैया, y माइनस का y1 कितना है हमारे पास में 280, लेकिन यहां पर क्या होगा, y माइनस का 280 है, ये बन जाएगा प्लस का 80 इज इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा जीरो। अब क्या करना है, अब कुछ भी नहीं करना, आपको आपस में मल्टीप्लाई करना है। करो फटाफट से, देखो यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे, इसको इससे करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारे पास में एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स एटी स्क्वायर माइनस का हमारे पास यहाँ पे करोगे आप कितना आ जाएगा एक्स डॉट में एटी स्क्वायर और प्लस हमारे पास एटी स्क्वायर का होल स्क्वायर। क्लियर। सेम कहानी यहाँ पर बनेगी, प्लस हमारे पास में ये रहा, आ, प्लस से y से y को मल्टीप्लाई करोगे तो y स्क्वायर बन जाएगा, इसको करोगे इससे प्लस हमारे पास y मल्टीप्लाई में 280, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप करोगे आगे तो क्या बनेगा सभी को पता, आगे कर लेते हैं, माइनस हमारे पास में है और ये कितना आ जाएगा 280 मल्टीप्लाई में y और प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा।
और फोर हमारे पास कितना आ जाएगा यहाँ पे ए स्क्वायर और टी स्क्वायर। सही करा ना मल्टीप्लाई, देखो वाई को इससे करा वाई स्क्वायर, वाई को इससे कर लोगे y multiply two eighty, minus का इससे करोगे तो माइनस का टू एटी, ये आपस में कैंसिल कर दो इसको, ठीक है। और उसके अलावा फिर क्या बचा, इसको इससे करोगे तो माइनस का फोर एटी स्क्वायर बराबर जीरो। क्लियर। अब सुनो, अब क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, सिंपल सी बात है। ये आपका एक्स स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। अब x का जो गुणांक है उस वाले टर्म को ले लो, ये माइनस आ जाएगा और माइनस का हो जाएगा टू हो जाएगा ना, ये टू एटी स्क्वायर मल्टीप्लाई में x, और यहाँ पे प्लस करोगे तो ये टर्म तो कैंसिल हो गई और वाई स्क्वायर हो गई, ये सब टर्म इनको एक तरफ कर लो आप, ठीक है। देखो ये हमारे पास में ए टी स्क्वायर, तो इसको लिख लो आप का होल स्क्वायर प्लस में आपका वाई स्क्वायर और माइनस का आपका four A square T square बराबर जीरो। अब ये पूरी इक्वेशन जो है एक तरीके से काम कर रही है द्विघात समीकरण के फॉर्म में। क्यों? देखो ये हमारे पास एक्स स्क्वायर, ये फिर एक्स, और ये पूरी वैल्यू आपकी क्या आ गई, कांस्टेंट क्या आ गई। तो आपका एनवेलोप का फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर हमारे पास में कोई इक्वेशन कैसी आती है, द्विघात समीकरण आती है, ठीक है, द्विघात समीकरण आती है, तो वहां पर अपन फॉर्मूला यूज करते हैं किसका, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी का। अब यहाँ पे सिंपल तरीके से मुझे बता दो कि बी का मान क्या है, भाई सभी को दिख रहा है बी बराबर है माइनस का टू एटी, और ए का जो मान है वो है वन, और सी का जो मान है वो आपको साफ साफ दिख रहा होगा, ये रहा आपके पास सी का मान, ठीक है। तो इसको लिख लो फटाफट से, क्या दिक्कत है, मतलब लिखा हुआ ही है सेम टू सेम। अब आगे का जो काम है, अगर इसको मैं मिटा दूं, इसको तो बना लिया होगा आपने, इसको मिटा देता हूं मैं, ठीक है। अब इसमें दिक्कत कहाँ है बताओ, इस वाले क्वेश्चन के अंदर आपको केवल एक फॉर्मूला याद करना था कि हाँ भाई एक फॉर्मूला देख लो और उसके बाद अपना काम हो जाएगा। अब क्या करना है, अब तो टाइम पास करना है। फोर का है हमारे पास, यहाँ पे ले लो, ये हो जाएगा आपका four A square T square बराबर फोर मल्टीप्लाई ए का मान है वन और सी का मान आपके सामने है ही, ए टी स्क्वायर का होल स्क्वायर और प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का four A square T square, answer आपके सामने। आप कैंसिल करना चाहो तो फोर से फोर को कैंसिल कर दो और ए स्क्वायर टी स्क्वायर बराबर इसको लिख लो।
अब मैं क्या कह रहा था आपसे, स्टार्टिंग में जब मैंने यूनिट स्टार्ट करी थी तब भी मैंने आपसे ये कहा था यूनिट नंबर जो फोर्थ है वो आपको फ्री फोकट के नंबर देखी जाएगी। कैसे? बिल्कुल सिंपल है, फोर्थ नहीं थर्ड यूनिट की, और थर्ड थोड़ी थर्ड ही है, ठीक है, क्योंकि वो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में कंफ्यूजन है। फर्स्ट ईयर पढ़ा रहे हैं अपन, फर्स्ट ईयर में unit number third, unit number third आपको फ्री फोकट के नंबर देखी जाएगी। मैं बात कर रहा हूँ कैलकुलस की, क्योंकि आपके दो बुक चलती हैं, किसी को या अब बहुत सारे बच्चों को तो पता ही नहीं होगा कि भैया फर्स्ट ईयर में जो आपका पेपर सेकंड है उसमें डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस की दो बुक चलती हैं। आपकी तीन यूनिट तो इसके अंदर होती हैं और दो यूनिट आपका समाकलन वाला पार्ट आता है। तो ये जो अवकलन वाला पार्ट है ना, इसके अंदर जो सिंपल कह सकते हैं अपन, वो यूनिट नंबर थर्ड है। यूनिट नंबर जो फर्स्ट है सीरीज की, सिंपल तो है लेकिन बहुत ज्यादा बड़ी है, ठीक है। और ये बात करूं मैं इंटीग्रल कैलकुलस की, ये भी बड़ी है लेकिन यहाँ पर भी सवाल ज़्यादा हार्ड नहीं आते, सिंपल आते हैं। एक तरीके से मानो कि रटे हुए सवाल हैं, ये सवाल सामने दिख गया, अपन को पता है कि इसके अंदर क्या करना है, सब कुछ पता रहेगा, ठीक है। तो उसकी टेंशन मत लो, ये सवाल उतारो आराम से, फिर अपन एक सवाल और करते हैं मस्त तरीके से। उतारो इसको फटाफट, उतार लो और अगला सवाल करवाते हैं, अच्छा सवाल है वो भी, ठीक है। और कुछ सवाल जो देखो मैं क्या कह रहा हूँ, ये सवाल इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लगा लेना इसको बिना कहें, ठीक है। नहीं लगाओ आपकी इच्छा है, ठीक है। और जो समझाया मैंने स्टार्टिंग में, उम्मीद करता हूँ समझ में आपको आ गया होगा। और बाकी अगर नहीं आया है तो गलती है उसमें हमारी, ठीक है, हमारी गलती है, हमारी टीम की गलती है, मेरी गलती है, क्योंकि देखो अब टेक्निकल समस्याएं हैं, उनको जल्दी सही करवाना ज़रूरी भी है, क्योंकि यार बच्चे पाँच पाँच छः छः दिन वेट थोड़ी करेंगे, मानते हैं इस बात को, लेकिन वही बात है ना यार, अब जगह की प्रॉब्लम है, स्पेस की प्रॉब्लम है, बजट भी देखना पड़ता है, सब कुछ देखना पड़ता है उसके अंदर यार, मेन बात ये भी है, ठीक है। हम अमीर फैमिली से बिलोंग नहीं करते, हम अमीर फैमिली से बिलोंग नहीं करते, लेकिन अमीर बन सकते हैं, उसके लिए तो मेहनत कर रहे हैं, ये सब कुछ कर रहे हैं दिन रात एक। अब आपको क्या, आप क्या सोच रहे होंगे कि सर तो बैठे हैं आराम से, क्लास तो ले नहीं रहे, मजे कर रहे हैं। अरे इधर दिन रात एक कर रहा हूँ मैं वाईफाई लगवाने के लिए यार, कि इधर वाईफाई लगना बहुत मुश्किल काम है।
उतार लिया भैया बातों बातों में, ठीक है। अब जो अगला सवाल करेंगे वो और भी शानदार रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। उम्मीद करता हूँ ये सवाल कंप्लीट आपको समझ में, ठीक है। बिठा दो उसको, कैलकुलेशन में कहीं पे कोई दम था नहीं इसके अंदर, सिंपल पता चल गया अपन को। और ये बातें मैंने पहले लिखवा रखी हैं, उसके लिए आप मुझे बोल ही नहीं सकते हो। चलो अच्छी बात है। हाँ भाई, सवाल अच्छा है, इंपॉर्टेंट भी है, तो करवा देते हैं। देखो लिखना आराम से, देखो एग्जाम्पल है, उन वृत्तों का, वृत्त तो है ही है ना, उन वृत्तों का एनवेलोप ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए जो सदैव दीर्घवृत्त, जो सदैव दीर्घवृत्त, और दीर्घवृत्त का फॉर्मूला है एक्स स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर, के केंद्र से होकर जाते हैं, के केंद्र से होकर जाते हैं। केंद्र से होकर जाते हैं और जिनके केंद्र उसकी परिधि पर हैं, जिनके केंद्र उसकी परिधि पर है। अब इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी लिखो भैया, find the envelope, Find the envelope of the circles of the circles, circles नहीं आएगा, सर्किल ही आएगा, एक ही तो है यहाँ पे शायद। Circle which pass through the which pass through the centre of ellipse. वहां तक दिख रहा है आप सभी को? हाँ दिख रहा है। Centre of ellipse, E double L I P E, ellipse, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon में B square equal to one, ठीक है। And have have their centres T H E I R, सही है, their centres, their centres upon its circumference, circum circumference, spelling आप देख लेना, ठीक है। अब इसमें क्या बोला है इसने भैया, देखो पहले तो सबसे पहले क्या बोला गया है, डायग्राम किसका बनाना है वो अपन कर लेते हैं एडजस्ट। पहले सवाल पढ़ते हैं आराम से, ठीक है। कोई भी सवाल होगा शांतिपूर्ण तरीके से सबसे पहले तो अपन उस सवाल को रीड करेंगे, क्योंकि कोई भी सवाल हो, ठीक है। अब जो भी आपको ज्ञान पीछे प्राप्त किया गया है या फिर मैंने जो दिया है उसके अकॉर्डिंग कुछ आपको आता है कि नहीं आता है, उस सवाल में क्या आप अप्लाई कर सकते हो, उन चीजों पे पहले फोकस किया करो। अब सवाल आएगा नहीं आएगा बात की बात है, लेकिन अपने सवाल पढ़ा, ठीक है। उन वृत्तों का एनवेलप ज्ञात कीजिए जो सदैव दीर्घवृत्त X square one Y square Y square one B square बराबर वन के केंद्र से होकर जाते हैं, जिनके केंद्र उसकी परिधि पर है। अब सवाल की लैंग्वेज को देखकर ही बच्चे डर जाते हैं, वो सोचते हैं कि यार नहीं हो पाएगा अपन से, और जहां तक है पॉसिबिलिटी नहीं है होने की तो। लेकिन अब ये सवाल इतना सिंपल है कि आप सोच नहीं सकते। Find the envelope of the circles which pass through the centre, और सेंटर क्या है इलिप्स का, ये हमारे पास इलिप्स का इक्वेशन है, उसके सेंटर से पास हो रहा है, and have their centres upon its circumference, उसके जो पॉइंट्स हैं वो कहाँ पे हैं, उसकी परिधि पर हैं। अब बनाते हैं डायग्राम, देखते हैं क्या होता है। अब सबसे पहले तो आप इलिप्स बनाओ, दीर्घवृत्त बनाया मैंने एक इलिप्स का डायग्राम कुछ इसी प्रकार। नहीं यार ऐसा ऐसा नहीं होता था, ऐसे मान लो।
थोड़ा दूसरा बना देते हैं यार, क्या फर्क पड़ता है। डायग्राम हालांकि एग्जाम में जब बना के आओ तो थोड़ा अच्छा बना देना, क्योंकि मैथमेटिक्स में डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, नहीं बनाओगे तो एग्जामिनर वैसे नाराज हो जाएगा आपसे। देखो इलिप्स बनाओ बढ़िया तरीके से, कोशिश करूंगा इस बार अच्छी बन जाए। हाँ सही है, ठीक ठाक है, बढ़िया है। ये आपका इलिप्स है, इसका जो आपका इक्वेशन है वो यही है, एक्स स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon में बी स्क्वायर बराबर वन, ठीक है। अब उसने क्या बोला है कि उन वृत्तों का एनवेलप ज्ञात कीजिए जो सदैव दीर्घवृत्त के केंद्र से होकर जाते हैं। दीर्घवृत्त का केंद्र ये रहा आपका, ठीक है, जिनके केंद्र उसकी परिधि पर हैं, जिनके केंद्र उसकी परिधि पर हैं, ये लाइन है सबसे इंपॉर्टेंट, जिनके केंद्र उसकी परिधि पर हैं। और इंग्लिश मीडियम वाले have their centres upon its circumference. अब एक बात बताओ, इसकी जो परिधि होगी किसकी, एनवेलोप की, ठीक है, एनवेलोप सॉरी नहीं नहीं दीर्घवृत्त की बात कर रहा हूं मैं। यहां पर दो ही तो वर्ड आ रहे हैं यार, कंफ्यूज होने की बात कहाँ है। एक तो अपना है दीर्घवृत्त और एक है वृत्त, दो डायग्राम बन रहे हैं। अब दीर्घवृत्त जो आपका है, जो आपका इलिप्स है, उसकी परिधि कौन सी है आप मुझे बताओ। बच्चे कहेंगे सर परिधि है री, बाउंड्री जो है वही तो परिधि होती है। मैंने कहा अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, समझ में आ रहा है मतलब आपको। अब दीर्घवृत्त की परिधि ये है, तो उसने यही तो बोला है कि जो आपके सर्किल्स होंगे वो उसकी परिधि पर उसके पॉइंट होंगे। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए कोई पॉइंट है, ठीक है, और ये यहाँ पे मैंने एक लाइन बनाई इस प्रकार, तो अब देखो आप, ये यहां से लेकर यहां तक की जो लाइन है ये तो काम करेगी उन सर्किल की रेडियस के तौर पर, और इसने जो कहा है कि भैया उसकी जो परिधि है, सरकमफेरेंस है, उस पर उनके पॉइंट प्रेजेंट हैं, उस कंडीशन को भी अपने फॉलो करवा दिया। और इसके जो पॉइंट है, अब जैसे पिछले इक्वेशन में मैंने आपको क्या बताया था, कोई भी पैराबोला होगा उस पर अगर पॉइंट आते हैं तो हम क्या मानेंगे, एटी स्क्वायर टू एटी। वैसे ही अगर कोई दीर्घवृत्त होगा, इलिप्स होगा, उसके ऊपर अगर कोई पॉइंट आता है, देखो A cos theta comma B sine theta, ये पॉइंट आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। अब ये सेंटर हमारा है और ये इसकी वो होगी रेडियस हो गई, तो इसको मानकर आपको सर्किल बनाना पड़ेगा।
ठीक है, तो क्या क्या कंडीशन बोली थी इसने? पहली कि भैया जो भी सर्किल होगा ना आपका, जो भी वृत्त होगा वो दीर्घवृत्त के सेंटर से होकर जाएगा, दीर्घवृत्त के केंद्र से होकर जाएगा। जा रहा है कि नहीं जा रहा? देख लो। और दूसरी बात क्या बोली थी इसने कि जो वृत्त होंगे, जो सर्किल्स होंगे, वो सर्किल दीर्घवृत्त की परिधि पर, उसकी सरकमफेरेंस पर। तो भैया दीर्घवृत्त की परिधि कौन सी है? यही तो परिधि है उसकी, यही तो सरकमफेरेंस है। तो सरकमफेरेंस पे आपको बिठाने हैं पॉइंट। अब देख लो सरकमफेरेंस पे कोई पॉइंट रहेगा A cos theta B sine theta रहेगा। अब इससे ज्यादा इजी वे में मैं नहीं समझा सकता हूं, नहीं बता सकता हूं, वो तो आपको पता है, ठीक है। तो अब क्या करना है? कुछ भी नहीं करना। आ जाओ सारे बच्चे, इसको मिटा दूं मैं। सवाल समझ में आपको आ गया, उम्मीद करता हूं कि सवाल को समझने में कोई परेशानी किसी बच्चे को नहीं होगी। अब क्या करना है? सिंपल इसका आंसर करना है। आओ अब मुझे एक बात बताओ, अपन को जो एनवलप फाइंड करना है ना, वो सर्किल के लिए करना है, ठीक है, मान गए ना बात। और जो सर्किल बना है वो सर्किल कुछ इस प्रकार से है कि इसका जो सेंटर है वो यहाँ पे है, और इस सेंटर की जो पॉइंट है वो कितने हैं, A cos theta comma B sine theta. इस बात को मानते हो ना सारे बच्चे? और ये जो हमारे पास में बीच में आपकी पॉइंट है, और ये हमारे पास देखो, अब ये क्या है आपका, ये आपका है सेंटर। इसके पॉइंट कितने होंगे? इस बिंदु के पॉइंट हैं जीरो कोमा जीरो। बात क्लियर है कि नहीं है बताओ? अब मैंने क्या कहा था पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर, एक फॉर्मूला बताया था मैंने, जो पूरी आ, मतलब व्यास के लिए बात कर लो, डायमीटर के लिए बात कर लो, वो फॉर्मूला डायमीटर के लिए था। लेकिन अगर मैं बात करता हूं सेंटर से लेकर इस यहां तक सरकमफेरेंस तक, अगर इस प्रकार कोई लाइन आती है, उसके लिए फॉर्मूला पता है आप सभी को। देखो x माइनस का h, अब h क्या है, a cos theta, तो मैं फॉर्मूला लिख देता हूं x माइनस एच का whole square plus y minus k का स्क्वायर बराबर में आर स्क्वायर। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पर h का मान क्या है, a cos theta, k का मान कितना है, b sin theta. मान पुट कर दो फटाफट से, देखो टाइम मत लगाओ। x माइनस का a cos theta plus में y माइनस का b sin theta. अब बच्चे कंफ्यूज हैं, अब बच्चे परेशान हो गए। कैसे? वो कह रहे हैं कि सर अब ये जो r है इसका मान कैसे निकालेंगे, इसका मान कैसे निकालेंगे? मुझे एक बात बताओ, आपको स्ट्रेट लाइन दे रखी है, एक इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट है वो कितने हैं, a cos theta comma B sine theta, और दूसरी साइड जो पॉइंट है उसके कितने हैं कोऑर्डिनेट, जीरो कोमा जीरो। अब अगर इसकी आपको लेंथ निकालनी पड़े तो कैसे निकालोगे? गुरुजी जानते हैं हम, अंडर रूट में ये पॉइंट मान लो एक्स वन है, ये मान लो, ये मान लो कि एक्स वन मेरे पास में है और ये हमारे पास एक्स टू है, ये हमारे पास वाई वन है, ये वाई टू है। इससे इजी वे में कोई नहीं समझाएगा। डिस्टेंस कैसे निकालोगे आप? आप कहोगे गुरुजी एक्स टू माइनस का एक्स वन का whole square plus Y two minus का वाई वन का होल स्क्वायर। अरे तो मैंने कहा कि करो फिर, टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो, फटाफट से यहाँ पे मैंने लगाया अंडर रूट, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे आर है, ठीक है, हम आर निकाल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या है, आर स्क्वायर, भाई ये फॉर्मूला बनता है, तो आप अंडर रूट के बाहर भी आपको स्क्वायर लगाना पड़ेगा। एग्री हो? चलो ठीक है। अब एक्स टू माइनस का एक्स वन करोगे, ए कोस थीटा का स्क्वायर, अब यहाँ पे तो जीरो है, क्या करोगे लगा के इसको, प्लस यहाँ पे अपना वही बी साइन थीटा का स्क्वायर, अब वो तो वही स्क्वायर कर दो, वही बात है, ठीक है। अब साफ सी बात है कि अब आगे करना इजी वे है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब इधर देखो x माइनस का ए कोस थीटा मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, और यहाँ पर भी स्क्वायर है ही, वो स्क्वायर हट ही जाएगा। अब देखते हैं क्या होता है आगे। बाकी अब यहाँ तक समझ में आ गया ना आपको, मैं दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि 95% काम हो चुका है, अब कुछ भी नहीं करना, अब केवल आपको दिमाग लगाना है और काम आपका बन जाएगा। बात समझ में आ गई? तो मैंने क्या कहा कि सिंपल आपका एक डायग्राम, सॉरी क्वेश्चन था, उसमें बोला गया था कि भैया ये आपका पैरा, वो पैराबोला, यार कंफ्यूज हो जाता हूँ मैं भी बार बार, ये आपका दीर्घवृत्त है, जिसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इलिप्स बोलते हैं। अब इस इलिप्स की परिधि जो है सरकमफेरेंस, उस पर पॉइंट रख के आपको क्या बनाना है, आपका एक सर्किल बनाना है। एक नहीं बहुत सारे हो सकते हैं, इससे क्या फर्क पड़ेगा, लेकिन अपन ने काम कर लिया जो सर्किल बनेंगे। ये सर्किल इसके सेंटर से भी जा रहा है, ठीक है, किसके, इलिप्स के सेंटर से, दीर्घवृत्त के सेंटर से, और उसकी परिधि पर उसका केंद्र भी है। तो देख लो आप, चलो बना दे डायग्राम। फिर उस डायग्राम को मैंने इस प्रकार बताया कि ये इस प्रकार अगर कोई लाइन आती है तो ये फॉर्मूला यूज करते हैं। और पीछे जो सवाल था याद करो, उसके अंदर लाइन आधी नहीं थी, पूरी थी, उसके अंदर फॉर्मूला दूसरा यूज कर रहा था। अब ये छोटे छोटे फॉर्मूले तो आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ लिए थे, लेकिन मुझे पता है ना सौ में से केवल दस परसेंट बच्चे हैं जिनको ये फॉर्मूला याद होंगे, बाकी नाइन्टी परसेंट तो ये कह रहे हैं कि सर ये फॉर्मूले आए कहाँ थे, हमने तो कुछ भी नहीं पढ़ा। ठीक है, तो वही बात है, वो पीछे की बेंच पे बैठने वाले बच्चे जो बोलते हैं कि सर हमें तो कुछ नहीं पता। एक बात बताऊं आपको, इंटरेस्टिंग बात है, आपने जरूर सुना होगा कि बैक बेंचर जो है वो इंटेलिजेंट होते हैं, और मानते भी हो आप, क्योंकि आपने सुना होगा कि भैया अब्दुल कलाम जी बैक बेंचर थे, और जो भी कोई इंटेलिजेंट बच्चा निकलता है बैक बेंचर निकलता है।
पीछे की जो दो लाइन है ना, उसमें एक बच्चा इंटेलिजेंट होता है बीस बच्चों में से। वो बीस बच्चे उस एक बच्चे की वजह से गर्व महसूस करते हैं कि भैया बैक बेंचर जो है ना मस्त है यार। और बैक बेंचर की चर्चा होती है पूरी स्कूल के अंदर, यार वो देखो बच्चा पीछे बैठता है लेकिन फिर भी यार हर एक सवाल का जवाब देता है और इंटेलिजेंट है। अरे तो भैया उस एक बच्चे के चक्कर में बाकी के जो उन्नीस बच्चे हैं ना वो बर्बाद है, क्योंकि वो पढ़ते नहीं यार। सही है वही बैक बेंचर है, पीछे बैठो आराम से। अरे तो बैक बेंचर होने के लिए भी पढ़ना तो पड़ेगा ना, है कि नहीं है बात सही? ठीक है, इसलिए उस साइकोलॉजी को बाहर निकालो आप कि वो बैक बेंचर जो अच्छे होते हैं, बैक बेंचर वही अच्छे होते हैं जो अब उनको आगे कंफर्टेबल नहीं है, पीछे बैठना अच्छा लगता है। अच्छा बच्चे हैं, इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जो पढ़ेंगे वो तो बीच में भी इंटेलिजेंट रहेंगे, आगे भी अच्छे रहेंगे और पीछे भी अच्छे रहेंगे। ठीक है, अरे क्लियर है बात? चलो तो इसको उतार लो फटाफट, बाकी आगे का काम तो आप भी कर सकते हो, नहीं कर सकते तो मैं करा दूंगा, फटाफट उतार लो। उतारने का टाइम मैं ज़्यादा दूंगा नहीं क्योंकि सब रिकॉर्डेड क्लास है, वैसे वीडियो पोस्ट करके उतार सकते हो आप आराम से। गर्मी में पसीने आ रहे हैं, सॉरी सर्दी में पसीने आ रहे हैं मेरे, बड़ी मुश्किल से तो मक्खी को भगाया था अभी मैंने। मिटा दूं अब इसको? अरे मिटा दूं क्या? अब यहां तक तो उतार लो आराम से, क्वेश्चन में मिटा देता हूं। अब सारे बच्चे ध्यान से सुन लेना, थोड़ा सुन लेना, ज्यादा मत सुनना। देखो अब क्या करना है आपको, यहाँ पे इसी क्वेश्चन को सोल्व करना है, मल्टीप्लाई कर लो यार। बाकी मल्टीप्लाई तो करना ही क्यों है, ये तो प्लस में है ना, मल्टीप्लाई का नहीं करना है यहाँ पे, तो कुछ नहीं करना। तो देखो यहाँ पे क्या है, x और यहाँ पे स्क्वायर भी तो था यार, x माइनस एच का होल स्क्वायर भी तो था, और y माइनस बी का होल स्क्वायर भी तो है यहाँ पे, इसका तो करो, यहाँ भूल गए थे अपन। तो देखो x माइनस ए कोष्टक का होल स्क्वायर है, तो इसका स्क्वायर खोलोगे तो ए स्क्वायर प्लस में b का स्क्वायर कितना आएगा भैया, a square cos square theta, और माइनस का टू एक्स और a cos theta, clear. Plus हमारे पास वाई स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और ये हमारे पास में कितना जाएगा?
माइनस का आ जाएगा इधर, आगे लिख लो, माइनस का आ जाएगा two y b sine theta. और उधर की क्या कहानी चल रही है भैया, अंडर रूट आपका हट जाएगा, ठीक है, और ये देखो ए कोस स्क्वायर थीटा आ जाएगा और प्लस में बी स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब मैं क्या करूं, देखो यार इधर स्क्वायर तो लगाओ ए के ऊपर, ये वैल्यू इससे कैंसिल हो गई, दिख रही है मुझे, ये वैल्यू हो गई इससे कैंसिल, अच्छी बात है यार, ये तो हमारा काम ही आसान हो गया। अब क्या बचा हमारे पास, एक्स स्क्वायर बच गया हमारे पास, ठीक है, माइनस का बच गया two x a cos theta, ठीक है, और क्या बच गया हमारे पास, प्लस का वाई स्क्वायर और माइनस का two y b sine theta, ठीक है। तो यहां पर भी आप देखो लगाना चाहो, लेकिन एक छोटी सी बात बताऊं आपको, आपने क्या पढ़ा था, जैसा ये इक्वेशन बन गई मेरे पास, आपने एक बात पढ़ी थी, थोड़ी बहुत पढ़ी होगी, कि जब भी अपन एनवेलोप फाइंड करते हैं, क्या करते हैं भैया, आपका एनवेलोप फाइंड करते हैं तो क्या करते हैं भैया, उसके अंदर जो आपका प्राचल होता है, आपका पैरामीटर होता है, और पैरामीटर किसे कहते हैं, जो चेंज हो सके, जो बार बार बदले। अब यहां पर पैरामीटर क्या है, अगर मैं इसकी बात करूं तो यहां पर पैरामीटर कितना है, तो आप कहोगे कि सर पैरामीटर तो यहां पर थीटा है, देखो ये रहा थीटा, तो मुझे किसी भी कंडीशन में वो पैरामीटर नहीं चाहिए। मुझे अगर एनवेलोप फाइंड करना है ना, तो मेरा काम क्या है, और मैंने पूरी कहानी शुरू क्यों करी थी कि मुझे उस पैरामीटर को हटाना है, वहां से मुझे दिखना नहीं चाहिए वो, बस। तो यार यहाँ तो परेशानी हो गई, अब ये, ये तो थीटा आ गया यहाँ पे, अब देखो कोस थीटा है, साइन थीटा है, इसको क्या करें, तो मैंने क्या बताया था, partial derivative with respect to theta, जो भी प्राचल होगा उसके रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव कर दो। अब एक काम करते हैं, सुनो भाई, ये तो जीरो हो गया, माइनस का ये हमारे पास में आ, क्या है, two x a cos theta, तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, कोस का क्या माइनस का साइन थीटा प्लस और टू एक्स ए और कोस का साइन थीटा, इसका भी जीरो, माइनस आगे टू हमारे पास वाई बी और कोस थीटा बराबर जीरो। अब इस पूरी रामायण को अगर मैं मिटा दूं तो शायद अब आपकी कंप्लीट समझ में आ जाएगा कि मैं करना क्या चाहता हूं। देखना अब तो काम हो चुका है भैया, अब 99% काम हमारा हो चुका है।
अब तो एक परसेंट काम बचा है जो आप करोगे, मैं नहीं करूँगा उसका काम। अब मस्त होके पढ़ाई करो, देखो पहले कह रहा हूं मैं, फालतू की टेंशन मत लो और मस्त होके पढ़ाई करो, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, अब ये काम अपन ने कर लिया, अब एक काम करते हैं अपन, देखो two x a sine theta बराबर अगर मैं कर दूं two y b cos theta को, और अगर मैं यहाँ पे ये कर दूं तो देखो टू से टू तो कैंसिल हो जाएगा, साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा बराबर इधर जो वैल्यू है देखो वाई बी अपॉन में एक्स ए, और ये बन जाएगा आपके पास टेन थीटा। और ये फॉर्मूला पढ़ा होगा आपने एल ए एल बटे के के ए, तो लंब बटे आधार क्या होता है आपका टेन थीटा, बना दो टेन थीटा, यानी कि हमारे पास में जो लंब होगा वो होगा वाई बी और जो कर्ण होगा सॉरी आधार होगा वो होगा हमारे पास में एक्स ए। ये हमारे पास में कितना जाएगा अंडर रूट में वाई बी का स्क्वायर प्लस एक्स ए का स्क्वायर। अब करना क्या है आपको, करना कुछ नहीं है, यहां से आपको साइन थीटा की वैल्यू निकालनी है और यहां से आपको कोस थीटा की वैल्यू निकालनी है, और जहां पर आपका साइन थीटा कोस थीटा आ रहा है वहां पर इस वैल्यू को पुट करना है और आपका जो पैरामीटर वाला काम कंप्लीट। क्योंकि हमें क्या करना है, हमें साइन थीटा कोस थीटा की वैल्यू जो है वो वाई बी की इनके फॉर्म में निकालनी है, ताकि हमारा जो पैरामीटर थीटा है वो खत्म हो सके, उसका जो नाम निशान है वो खत्म हो सके। क्योंकि आपको पता है काफी सारे सवाल आपने करे हैं जिसके अंदर अपन टेन थीटा बनाते हैं और ये वाली कहानी बना के साइन और कोस का मान वाई बी एक्स ए में निकाल लेते हैं और हमारा जो एनवलप है वो निकल के आ जाता है। आगे काम आप खुद करना, ठीक है, मान निकाल सकते हो, दो मिनट का काम है। अगर इतना भी नहीं कर सकते इसका मतलब पीछे का जो पड़ा हुआ है सब कुछ साफ है, फिर आपका कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। उतारो फटाफट यहाँ तक, बाकी अब आज क्लास में इतना ही पढ़ेंगे, मस्त होके पढ़ो आराम से, ठीक है। बाकी जो नेक्स्ट क्लास होगी अब उसके अंदर बात करते हैं, और क्लास आपकी रेगुलर होगी, पॉसिबिलिटी पूरी पूरी है कि लाइव क्लास अपन लगा दें फटाफट से, लेकिन अब नहीं हो पा रही है तो मैं रिकॉर्ड आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। चलो भाई, धन्यवाद।